Hello friends, welcome back to my YouTube channel DZY Tech Unboxing Vlog के अनदर वीडियो में। आ, दोस्तों आज मेरे पास आ, ऐसा प्रोडक्ट है जो parag fragrance के तरफ से है। इसका नाम जो है body oud करके। देखिए ये उनमें से है जो मुझे parag fragrance के तरफ से एज ए फ्री सैंपल दिए गए थे, क्योंकि मेरे पास इसके पहले एक ये था ऊद हलाबी, दोनों सेम ही है। ये मैंने एस एच परफ्यूम से लिया था, ये वाला बड़ा जो बॉटल है सिक्स एम एल का एस एच परफ्यूम से लिया था। और ये parag fragrance की तरफ से ये जो body oud है वो मुझे एज ए सैंपल मिला है। ठीक है, कंफ्यूज मत होइए, और दोनों प्रोडक्ट सेम ही है, खाली डिफरेंस है नाम का। इसका नाम है, ये जो बड़ा बॉटल है मेरे हाथ पे, इसका नाम है ऊद हलाबी करके एस एच परफ्यूम के यहाँ पे। और parag fragrance वाले जो बेचते हैं वो body oud के नाम से बेचते हैं। ठीक है, तो आज हम सिर्फ parag fragrance के body oud और body oud के बारे में ही बात करेंगे। तो देखिए ये कुछ इस तरीके का है, यहाँ पे parag fragrance का सिंबल है और ये कुछ इस तरीके का बॉटल है। ठीक है, ये रोलर है। एक्चुअली उन्होंने मुझे स्टिक दिया था, लेकिन मैंने स्टिक है ना दूसरे चीज़, मतलब मेरे पास ऊद था उसमें लगा दिया था, और उसका जो रोलर है वो मैंने इस पे लगा दिया था। तो चलिए इसे टेस्ट करते हैं दोस्तों, थोड़ा स्किन पे लेते हैं, देखते हैं कैसी खुशबू। मैंने पहले लगा चुका हूँ, देखिए कुछ इस तरीके का एप्लीकेशन है। थोड़ा क्लोज लाता हूँ, मतलब आपको दिखेगा सही तरीके से। इसके पहले मैं लगा चुका हूँ। ठीक है, अगर आप इसे शेक नहीं करेंगे ना और एक दो दिन ऐसे ही पड़ा रहेगा तो फिर इस तरीके का आपको दिखेगा। ऊपर का जो पोर्शन है वो आपको वाइट मिल्की क्रीमी दिखेगा और नीचे का आपको ये जो रहेगा ये कुछ उन्होंने अत्तर इंक्लूड किया है। ये दोनों का मतलब डाइल्यूट होते, मतलब उन, उनका कुछ मेथड रहेगा उससे बनाया रहेगा उन्होंने। ठीक है, कुछ इस तरीके का। इसका भी सेम ऐसे ही था, लेकिन अभी मैंने अप्लाई स्किन पे किया था तो उसको थोड़ा शेक किया था। अगर शेक नहीं करेंगे तो यही सेम हो जाएगा, ऊपर मतलब वाइट पोर्शन ऊपर जाएगा और नीचे फिर उसका वो अत्तर वाला ये रहता है। थोड़ा देखते हैं इसे स्मेल करके इस तरीके का। इसका जो स्मेल है ना ऑलमोस्ट है ना ऊद के जैसा है। ऊद जो ओरिजिनल ऊद आता है ना, जिनका जिसका स्मेल थोड़ा मतलब ऑफ ऑफर्ड काइंड का स्मेल रहता है, इजीली आपको पसंद नहीं आएगा, उस तरीके का इसका स्मेल है। लेकिन बिलीव मी ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है।
ये मैंने जब भी एस एच परफ्यूम से लिया था तभी मुझे ऊद का इतना नॉलेज भी नहीं था, लेकिन ये fragrance अपने आप में काफ़ी यूनिक था। ये मैंने एकदम चीप रेट में लिया है, तो मैंने सोचा कि parag fragrance से अगर मैं इतना ले रहा हूँ तो उनसे मैं कुछ सैंपल ले लूँ और चेक कर लूँ कि मेरे एरिया में कैसे किस तरह के प्रोडक्ट मिल रहे और जो मैं जो पॉपुलर कंपनी है उनसे किस तरह के प्रोडक्ट आ रहे। तो लगभग दोनों सिमिलर है, फ़र्क है इस parag का थोड़ा अच्छे क्वालिटी का है, ये थोड़ा लो क्वालिटी का है, यही डिफरेंस है, बाकी कुछ डिफरेंस नहीं है। स्मेल दोनों का सेम है, एज इट इज़ है, कुछ प्रॉब्लम मतलब डिफरेंस नहीं है। फ़र्क है क्वालिटी का, मैन्युफैक्चर कंपनी का और लास्टिंग का फ़र्क है। ये स्किन पे लगाएंगे तो इजीली आपका लास्ट करेगा ये जब तक। अभी तो देखिए फ़िलहाल रेनी सीजन चल रहा है तो ये मेरे स्किन पे तो इजीली मतलब छः आठ घंटा तो छः आठ तो बोल नहीं सकते, मतलब छः घंटा पकड़ लिए, पाँच छः घंटा तो इजीली मेरे स्किन पे रहता है। बाकी मैंने ऐसा टेस्ट किया नहीं क्योंकि इसका स्मेल जो है वो पब्लिक फ्रेंडली नहीं है, इसका स्मेल जो है ऊद जैसा आता है। तो जब भी मैं घर पे अकेला रहता हूँ या कोई आसपास नहीं रहता तभी मैं एक हाथ इसका ड्रॉप लगा देता हूँ। आप देखेंगे ना ये बॉटल भरा पड़ा था, ठीक है, ये बॉटल भरा भरा पड़ा था, यहाँ तक था बॉटल। अभी देखेंगे तो यहाँ तक आ गया है इसका लिक्विड। थोड़ा क्लोज लाता हूँ, मतलब आपको थोड़ा बेटर दिखेगा। देखिए ये यहाँ तक आ गया है इसका लिक्विड। ये थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे लगा देता हूँ मैं स्किन पे। काफ़ी अच्छी खुशबू है। न्यू बिगिनर्स इनको पसंद नहीं आएगी। ये ऊद जो ओरिजिनल ऊद आता है उस तरीके का इसका ऑफ वर्ड काइंड मतलब ऑफ काइंड का स्मेल है, आपको इजीली पसंद नहीं आएगा। मैं रिपीट करना चाहूँगा, जिनको ऊद जिन्होंने लगाया तो उनको इतना कुछ बुरा नहीं लगेगा। ये काफ़ी अच्छा है, मुझे तो अच्छा लगा और यूनिक fragrance लगा, इसलिए मैंने ये परचेस किया था लोकल मार्केट से। मैं बस parag से, parag fragrance से मतलब खाली चेक करना चाहता था कि उनका क्वालिटी कैसा है, वो कैसे क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर करते अपने कस्टमर से। तो एज ए सैंपल उनको मैंने बोला था कि आप मुझे ये वाला भेज दीजिए, तो उन्होंने मुझे ये भेज दिया था। तो मुझे काफ़ी पसंद आया। मैंने इस बारे में parag fragrance से भी बात किया था, तो मैंने उनको कहा था कि मुझे इसका है ना मतलब हंड्रेड एम एल का बॉटल चाहिए। तो उन्होंने कहा कि थोड़ा प्राइस इसका ज़्यादा है, तो कुछ थोड़ा पाँच छः हज़ार के करीबन था उसका प्राइस। तो मेरा तभी बजट नहीं था, लेकिन जब कभी मैं लूँगा तभी मैं इसे डेफिनेटली लूँगा। बॉडी काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी वाइज देखा है, क्वालिटी वाइज देखेंगे तो parag का अच्छा है।
मुझे तो अच्छा लगा, लेकिन बहुत सारे मतलब पब्लिक को अच्छा नहीं लगता है। वो अपना अपना मतलब टेस्ट है, आपको किस काइंड का fragrance चाहिए, किस काइंड का नहीं चाहिए, वो आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है, आपके पॉकेट बजट के ऊपर डिपेंड करता है, और आप किस जगह पे काम करते हो उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। आप एसी में मतलब किसी ऑफिस में जा रहे हो तो डेफिनेटली ये body oud वहाँ पे काम नहीं करेगा। इसकी स्मेल अजीब सी है, मैं फिर से रिपीट करना चाहूँगा। आपको कमेंट तो नहीं मिलेंगे, लेकिन हाँ एक आध लोग पूछेंगे आपको कि क्या लगाया आपने, इस, इसकी स्मेल जो है वो थोड़ा अलग है, डिफरेंट है, इजीली आपको पसंद नहीं आएगी, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। Body oud नाम है parag fragrance की ओर से। मेरे ख्याल से किसी ने इसके बारे में डाला नहीं है। कोई body oud कहता है, कोई ऊद हलाबी कहता है, कोई और कुछ कहता है। तो अपने अपने ब्रांड के अपने अपने खुद नाम रहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, आपका दिन शुभ हो। Thank you.